सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट द परफेक्ट क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर वन डिस्कस कर रहे हैं। क्लास सेवन्थ की worksheet है, सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, छः अप्रैल 2021 की worksheet है बच्चों, सिक्स अप्रैल 2021 की। ठीक है, तो worksheet डिस्कस करते हैं। टॉपिक है डेटा, आंकड़े। Today our mother told me and my sister to clean our rooms. आज हमारी मम्मी ने हम दोनों बहनों से कमरे की सफाई करने के लिए कहा। I saw my younger sister's things were unkept in a box. और मैंने देखा कि मेरी छोटी बहन की सारी चीज़ें बॉक्स में बिल्कुल उल्टी सीधी रखी हुई हैं। So I called my sister and ask her. तो मैंने अपनी छोटी बहन को बुलाया और कहा कि come and look what all things you have in your box. आओ चलो देखते हैं कि तुम्हारे बॉक्स में क्या क्या चीज़ें हैं। Let's count them and make a note of them. उनकी एक सूची बनाते हैं, ठीक है, और उन्हें गिनकर सूची तैयार करते हैं उनकी। तो देखिए बॉक्स की कुछ ऐसे पिक्चर्स दी हुई है बच्चों, सामान ऐसे दिखाया हुआ है, थिंग्स दिखाई हुई है, इसमें बॉल है फाइव काउंट करके इनकी लिस्ट बनाई हुई है। बैडमिंटन रैकेट है इसमें फोर, टॉयज हैं टू, प्लांट्स हैं पौधे फोर, कैप्स हैं टोपियाँ थ्री। अब डेटा के बारे में डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Data is a collection of facts such as numbers, words, measurements, observations और just a descriptions of things. आंकड़े तथ्यों का एक संग्रह होते हैं जैसे कि संख्या, शब्द, माप, अवलोकन या केवल चीज़ों का विवरण। ओ वाओ दैट इज डेटा. ठीक है, ये स्माइली कह रही है कि ये डेटा है, ये जो हमारे पास है ये क्या है, डेटा है। इन चीज़ों को कलेक्ट करके बताया हुआ है कि ये इतने इतनी चीज़ें हैं। ठीक है, अभी यहाँ पर क्वेश्चन है write the data in the table ascending order. Ascending order में डेटा को लिखना है आपको, आंकड़ों को लिखना है बढ़ते क्रम में, तो आप लिख देंगे टू थ्री फोर फोर फाइव। ठीक है, बढ़ता क्रम हो गया, असेंडिंग ऑर्डर हो गया। सेकंड क्वेश्चन है write the name of thing which count most. आपको उस चीज़ का नाम बताना है जो सबसे अधिक है, तो बॉल सबसे अधिक है, फाइव है। Write the name of thing which count least, उस चीज़ का नाम बताना है जो सबसे कम है, तो टॉयज टू है ओनली, सबसे कम है, वो हम लिख देंगे यहाँ पर। ठीक है, ये देखिए हमें लिस्ट से पता चल रहा है ना, बॉल कितनी है, फाइव है, टॉयज टू है। तो ये हमारी worksheet सॉल्व हो गई बच्चों। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.